नमस्कार, Bharat24 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ पूजा यादव। उत्तर प्रदेश के पूर्व डिप्टी सीएम और बीजेपी के वरिष्ठ नेता dinesh sharma को राज्य से राज्यसभा के लिए निर्विरोध निर्वाचित घोषित किया गया। 15 सितंबर को होने वाले उपचुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने वाले एकमात्र उम्मीदवार थे। अधिकारियों ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। राज्यसभा सदस्य हरिद्वार दुबे के निधन के कारण यह सीट खाली हुई थी और उपचुनाव आवश्यक हो गया। हरिद्वार दुबे बीजेपी से ही राज्यसभा के सदस्य थे। इस सीट से निर्वाचित dinesh sharma का कार्यकाल नवंबर 2026 तक होगा। वहीं भारतीय जनता पार्टी के नए राज्यसभा सांसद Dr. Dinesh sharma ने Bharat 24 से खास बातचीत की और इस दौरान में दाऊद अहमद सिद्दीकी हमारे रिपोर्टर ने उनसे कई सवाल पूछे। उन सवालों का उन्होंने किस अंदाज में जवाब दिया, जरा देखिए।
देखिए, राज्यसभा के लिए रणनीति नहीं होती। पार्टी का कार्यकर्ता हूं, इसलिए पार्टी के नाते जो भी संगठन काम देता है उन कामों को करते हैं हम लोग। बीजेपी एक कैडर बेस्ड पार्टी है और इसमें शीर्ष नेतृत्व कार्यकर्ताओं के काम का निर्धारण करता है। मैं विभिन्न दायित्वों पर रहा हूं, संगठन में भी रहा हूं, सरकार में भी रहा हूं और मैं इतना जानता हूं कि आज पूरे देश को नहीं पूरे विश्व को मोदी जी की आवश्यकता है। मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने और पहले से अधिक बहुमत से बने। इसके लिए जरूरी है कि उत्तर प्रदेश का योगदान ज़्यादा हो। तो निश्चित रूप में 80 की 80 सीटें मोदी जी जीते उत्तर प्रदेश में। इसके लिए पूरी तन्मयता के साथ एक एक कार्यकर्ता काम कर रहा है। और जो देश की स्थिति है कि कोरोना के बावजूद भी आज 7.8% की जीडीपी दर है, रेट है, और पांचवी अर्थव्यवस्था भारत 10वीं अर्थव्यवस्था से पांचवी अर्थव्यवस्था बन गया केवल 9 साल में। अब तीसरी अर्थव्यवस्था की तरफ वो तेजी से बढ़ रहा है। आज हिंदुस्तान का, भारत का प्रधानमंत्री आज बैठक की अध्यक्षता करता है और ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका, रसा ऐसे राष्ट्रपति एक सदस्य के रूप में भाग लेते हैं। ये भारत का गौरव है और मैं समझता हूं कि मोदी जी आज राष्ट्र नेता नहीं विश्व नेता के रूप में उभरे हैं।
ये दूसरा जो है विश्व गुरु जो बनने जा रहे हैं, तो उसके लिए क्या?
नहीं नहीं, मैंने कहा ना कि विश्व गुरु बनना आ, कोई एक आ, कोई कार्यक्रम नहीं होता। नीति रीति सिद्धांत को जो पूरी दुनिया मानने लगे। आज देखो आप कि आज योगा, योग था, आज योगा के रूप में पूरा विश्व उसको करता है। 21 जून को सभी जगह योगा दिवस मन रहा है। आज मोदी जी जो बोलते हैं एक चीज को, स्वच्छता का लिया उन्होंने, उन्होंने अभी जो पहली बार जी ट्वेंटी के सम्मेलन में देखिए सारे जो प्रस्ताव पारित हुए सर्वसम्मति से हुए। यानी यूक्रेन और रसा आपस में लड़ रहे हैं, लेकिन यहां पर आके एकमत है।
तो मैं कह सकता हूँ कि ये एक बड़ी चीज़ है और हिंदुस्तान में मैं समझता हूँ कि भारत अब एक श्रेष्ठ भारत, एक, एक भारत और श्रेष्ठ भारत का जो नारा था वो पूरा हो रहा है।
तीसरा जो हम आपसे पूछना चाह रहे थे कि ये राज्यसभा सांसद आप चुने गए हैं तो आगे जनता, जनता के लिए क्या, लखनऊ की जनता के लिए
मैंने, मैंने कहा ना, हम लोग तो सतत काम करने वाले लोग हैं, जैसा काम कर रहे थे उससे और ज़्यादा काम हो सके इसकी कोशिश रहेगी। लेकिन सबसे बड़ा प्रयत्न यही है कि जनता के प्रति जवाबदेही के साथ काम करना और मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने इसके लिए अपने आप को संगठन के प्रति समर्पित करना।
और फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे Bharat24। हाँ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सभी जगह पर Bharat24 को फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।